आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा हुआ कि what is meant by the figure of merit of a galvanometer, ठीक है। सबसे पहले तो आपको समझाते हैं कि figure of merit होता क्या है, ठीक है। इसको मैं लिखता हूँ figure of merit, ठीक है। तो figure of merit हमारे पास एक ऐसा एक्सप्रेशन है जो कि हम नॉर्मली यूज़ करते हैं हमारे मेजरिंग डिवाइसेस में, ओके। इसको लिख लेते हैं इन मेजरिंग डिवाइसेस, ठीक है। जैसे आपके पास आपका वर्नियर कैलिपर होता है, स्क्रू गेज होता है, ठीक है, galvanometer होता है, एम मीटर होता है, इन सब में हमारा कुछ ना figure of merit होता ही होता है, ठीक है। अब figure of merit होता क्या है कि ऐसी कौन सी, ऐसी कौन सी क्वांटिटी के लिए, ठीक है, जो हमारी रिजल्ट होती है, ठीक है, डिवाइस के ऊपर, उसकी मिनिमम, मिनिमम चेंज आता है, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे हमको यहाँ बात करी है galvanometer के बारे में, ठीक है। तो galvanometer हम मेजर क्या करते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं पहले तो galvanometer, ठीक है। तो galvanometer हम उससे तो मेजर क्या करते हैं, वो है करंट आई, ठीक है। अब इस करंट को मेजर करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, टॉर्क इन द कॉइल, जो कि हमको कुछ, कुछ डिफ्लेक्शन देता है थीटा, ओके। तो इस करंट को मेजर करने के लिए हमारा जो रिजल्टेंट क्वांटिटी है, ठीक है, जिसको हम galvanometer में देखते हैं, वो है एंगल थीटा, ओके। तो figure of merit का मतलब ये होता है कि ऐसी कौन सी कौन, ऐसी कौन सी मिनिमम क्वांटिटी जो कि हमारा करंट की होगी, ठीक है, उसकी क्या वैल्यू होगी, सपोज करो कुछ एक्स होगी, ठीक है, वो मिनिमम डिफ्लेक्शन जो कि हमारे पास यहाँ पे वन यूनिट होगा फॉर, मतलब डिग्रीज में हो सकता है, रेडियंस में हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, one unit of theta produce करेगा, ओके। उस एक्स वैल्यू को हम बोलते हैं figure of merit for a measuring device, okay. और नॉर्मली आप इसको, जैसे हमारे जो वर्नियर कैलिपर होते हैं, स्क्रू स्क्रू गेज होते हैं, उनमें हम इनको बोलते हैं लीस्ट काउंट, राइट।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।